गुरुग्राम न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। नमस्कार, मैं हूं सुनील यादव और स्वागत है आपका गुरुग्राम न्यूज़ में, जहां हम दिखाते हैं खबरें सिर्फ आपके शहर की। वीरवार शाम गुरुग्राम के बहरामपुर इलाके में एक महेश भाटी नाम के शख्स ने तीन लोगों को गोली मारकर घायल कर दिया। दरअसल ये वारदात केवल इस बात को लेकर हुई कि farm house की बाउंड्री बनाने वाले जो ठेकेदार हैं उनको लेकर एक रंजिश पैदा हुई और उस रंजिश के चलते महेश ने तीन व्यक्तियों को गोली मार दी और मौके से फरार हो गया। ये तस्वीरें आप लोगों को दिखा रहे हैं। दरअसल ये तस्वीरें उसी farm house की है जिस farm house की चार दीवारी के ठेके को लेकर आपस में रंजिश बनी और महेश भाटी ने पहले तो जो इस farm house की दीवार बना रहा है रवि भाटी, उसको चेतावनी दी कि या तो वो इस दीवार को बनाना बंद कर दे, अन्यथा वो उसे गोली मार देगा। और हुआ भी यही। वीरवार शाम महेश भाटी अपने तीन साथियों के साथ, जिनमें ऋषि, करमवीर और बाबा, ये चार लोग मिलकर स्विफ्ट गाड़ी में आए यहाँ पर और इस farm house के अंदर, जो कि नवरत्न farm house है बहरामपुर में, यहाँ पर काम करने वाले दो लोग जो मोहित और हिमांशु यहाँ पर माली का काम करते हैं, पहले उन लोगों को दोनों को गोली मारी, जिसमें से मोहित को सीने में गोली लगी है, उसकी हालत बेहद गंभीर है, जिसका इलाज डब्ल्यू प्रतीक्षा अस्पताल में किया जा रहा है, जबकि हिमांशु को दोनों पैरों में गोली मारी गई। और उसके बाद जब इस नवरत्न फार्म से निकलते हुए वापस जब मेन रोड की तरफ महेश भाटी अपने साथियों के साथ गाड़ी में जा रहा था, तो रास्ते में ट्रैक्टर पर उसे रवि भाटी मिला और रवि भाटी का हालचाल पूछने के बाद उसने रवि भाटी पर भी firing करनी शुरू कर दी, जिसमें रवि को हाथ में एक गोली लगी है। रवि इस समय अस्पताल में भर्ती है। तीनों ही शख्स जो ये घायल हैं, रवि, हिमांशु और मोहित, तीनों का डब्ल्यू प्रतीक्षा अस्पताल में इलाज किया जा रहा है। रवि का क्या कहना है वो भी सुनते हैं। हम डब्ल्यू प्रतीक्षा हॉस्पिटल में आए हैं जहां पर इन तीनों घायलों का इलाज किया जा रहा है। रवि भाटी हमारे साथ है, उनकी पहले हालत दिखाते हैं कि जब इनके ऊपर firing की गई, महेश भाटी पर जो आरोप लगाया इन्होंने firing का, जब उसने गोली चलाई तो ये ट्रैक्टर पर मौजूद थे और उस समय इनके हाथ में गोली लगी, जिसको यहाँ अस्पताल में अब इनको इलाज दिया जा रहा है। रवि से ही हम जानते हैं, रवि क्या हुआ था, घटना क्या थी ये बताइए।
कुछ नहीं जी, मैं ट्रैक्टर लेके जा रहा था, पीछे से गाड़ी का हॉर्न मारा, मार के पास आई, आके पूछा भाई ठीक है? मैं कहा ठीक है। इतनी बात हुई थी, इतनी बात हुई बाद में सीधी निकाल के चला दी थी। बंदूक थी वो मार के और भाग गए साथ के साथ।
कौन कौन मौजूद थे उस समय गाड़ी में?
उस गाड़ी में एक तो महेश था, एक उनका ही चाचा का लड़का लगता है ऋषि था, एक बंधवाड़ी से बाबा था, बाबा बोलते उसको, और एक जाट था, वो मेरे हिसाब से रोहतक साइड का है, करमवीर नाम है उसका। तो वो चार लोग साथ थे गाड़ी में से, बस महेश ही उतरा था एकला। उतर के आके और हेलो हाय करके और सीधा गोली मार के और साथ के साथ भाग गया था।
अच्छा, कोई उनसे रंजिश रही हो पहले, आपकी कोई लड़ाई झगड़ा हुआ हो, क्या वजह लगती है आपको, क्यों आप लोगों पर हमला किया उसने?
नहीं, रंजिश तो कुछ ऐसा ही कुछ है नहीं आपस में लड़ाई झगड़ा, मुझे तो बात भी नहीं होती, काफ़ी दिन हो गए बात हुई है और भी। बस सीधे आए पीछे से, पीछे भी farm house में दो उनके गोली मार के आए थे, फिर आगे मैं मिला, मुझ में भी मार दी उनने। थोड़ा बहुत ड्रिंक कर रखी थी शायद, पता नहीं क्या हुआ क्या नहीं, आके सीधा मार के भाग गई फिर।
आप लोगों का farm house के ठे-, जो चार दीवारी होती है उसका ठेकेदारी का काम है, क्या उसको लेकर कोई रंजिश चल रही थी?
हाँ, उसमें थोड़ा पहले हुई थी, वो अलग काम कर रहा है, हमारा अलग काम है। तो उसके समझा दिया था घर वालों को कि ये अब अपना काम अपने आप करो, आप ये हम अपने आप कर रहे हैं काम, आपका काम अलग है, हमारा काम अलग है। तो बात उधर ही होके फिर जब से बाद में कोई ज़्यादा कुछ हुआ नहीं था, पर ये नहीं पता था कि ऐसे कर देगा, अचानक गोली वगैरह चला देगा।
सर ये हुआ था, मैं तो अंदर बैठा था, मैं था, मोहित था और एक लड़का मेरे बुआ का है, मौसी का, तीन लोग बैठे थे। तो बाहर गाड़ी की आवाज़ आई, हारन दिया, बोला मोहित, तो ये महेश आया था और चार लड़के और थे। तो बोला गेट खोलो, तो मोहित गया, मैं पीछे से गया, तो गेट खोला, बोला और ठीक हो, तो मोहित बोला ठीक हूँ। अब फिर गेट जैसे खोल के अंदर घुसा, तुरंत उसके सीने में गोली दिया, मार दिया। मैंने बोला ये क्या किया, तो दो मैं मेरे पीछे पैर पे मारा, इस वाले पे, राइट वाले पे। फिर उसके पे जब दोबारा मारने चला तो मैं फिर उसको रोका, तो फिर इसे बाएं पैर में मार दिया मेरे।
क्यों मारी गोली ये नहीं पता,
ये सर नहीं पता, वो बोला बुला ले, किसको बुलाना है बुला ले तू,
कोई लड़ाई झगड़ा हुआ था उससे?
हमारा कुछ नहीं झगड़ा है,
कोई झगड़ा नहीं।
हम सब परदेसी आदमी हैं, नौकरी करते हैं, हमारा झगड़ा किसी नहीं।
रवि और हिमांशु की हालत तो खतरे से बाहर है, लेकिन मोहित की हालत बेहद गंभीर है, जिसको आईसीयू में ऑब्जर्वेशन में रखा गया है। इसके साथ ही gurugram police ने एक बेहतरीन काम करते हुए इस firing कांड के जो मुख्य आरोपी है महेश और उसके दो साथी ऋषि और करमवीर, उनको कुछ ही घंटों के अंदर गिरफ्तार कर लिया गया। इन तीनों को इनकी स्विफ्ट गाड़ी से ही पुलिस ने गिरफ्तार किया है। हालांकि अभी तक जो इन्होंने हथियार इस्तेमाल किया था इस वारदात में, उस हथियार को बरामद किया जाना बाकी है। gurugram police की सेक्टर 31 क्राइम ब्रांच ने कुछ ही घंटों के अंदर तीनों को गिरफ्तार कर लिया और जिला न्यायालय में पेश करके इनको रिमांड पर लिया है ताकि इनसे फर्दर पूछताछ की जा सके। शुरुआती पूछताछ में जो पुलिस ने जानकारी दी है कि जो farm house की दीवार को लेकर जो इनका झगड़ा था, उसी के चलते महेश ने इन तीनों शख्स पर firing की थी।
कल शाम को गांव बहरमपुर थाना सेक्टर पैंसठ के इलाके में तीन चार लोगों ने मिलके और तीन लोगों को गोली मार के और घायल कर दिया था, जिसके संबंध में पैंसठ सेक्टर पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज हुई, जिसमें बताया गया था कि कुछ एक दीवार के झगड़े को लेके इनकी रंजिश को चलते हुए महेश और उसके साथियों ने वहाँ पे आके रवि भाटी, मोहित शुक्ला और हिमांशु शुक्ला, हिमांशु मिश्रा को गोलियाँ मार दी जान से मारने की नीयत से, जिस पे इन्वेस्टिगेशन करते हुए हमारी क्राइम टीम सेक्टर इकतीस के इंचार्ज संजीव के नेतृत्व में टीम ने तीनों जो आरोपी थे उसमें उनको हमने गिरफ्तार किया है, जिनके नाम महेश कुमार, ऋषि पुत्र कंबल और करमवीर, जो तीनों को हमने अरेस्ट कर लिया है। और उस घटना में प्रयोग की गई जो स्विफ्ट कार थी उसको भी हमने इनके कब्जे से बरामद कर लिया है और इसमें आगे की इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। और इनका ज़्यादा पूछताछ करने के बाद जो भी चीज़ें सामने आएंगी उसके अनुसार अभी पुलिस रिमांड लेके और आगे की पूछताछ करके जो घटना में प्रयोग किए गए हथियार थे उनकी भी बरामदगी की जाए।
अपने वर्चस्व को लेकर गुरुग्राम में इस तरह की वारदातें कई बार सामने आ चुकी हैं, लेकिन सवाल यह है कि जब इस तरह का कोई विवाद खड़ा होता है तो उसको इस तरह से खूनी संघर्ष में ना बदलकर क्या बातचीत से उसका हल नहीं निकाला जा सकता है? इस पर सोचने की, गहन विचार करने की बहुत ज़रूरत है। इस खबर के बारे में आप हमें अपनी राय कमेंट करके ज़रूर दीजिएगा। साथ ही साथ आप इस खबर को शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपकी शेयरिंग ही है हमारी ताकत। नमस्कार।